दोस्तों नमस्कार। दोस्तों आप लोग सोने के गहने, बिस्कुट, जेवर वगैरह तो खरीदते ही होंगे और ज्यादातर लोग इसके लिए जौहरी यानी ज्वेलर्स के यहाँ जाते होंगे। बाजार भाव पर उन्हें सामान खरीदना होता होगा, क्यों, सही कहा ना? लेकिन आप घर बैठे ही सरकारी कीमत पर खरा सोना खरीद सकते हैं, वो भी डिस्काउंट पर। और इसके बहुत सारे फायदे भी हैं जो आपको फिजिकल गोल्ड खरीदने में यानी जो जौहरी के यहाँ से सोना खरीदते हैं उसमें आपको नहीं मिलेंगे। तो सोच रहे होंगे कि आखिर ये कौन सा सोना है जिसकी जानकारी आपको नहीं है। तो हम इस एपिसोड में बताएंगे इस सोने का नाम, इस सोने को खरीदने के फायदे, कहां से खरीद सकते हैं सोना और कितना सस्ता मिलेगा आपको सोना। दोस्तों इस सोने का नाम है सॉवरेन गोल्ड बॉन्ड। हिंदी में इसको सार्वभौम स्वर्ण बॉन्ड कहते हैं। इसे केंद्र सरकार की सलाह के बाद देश का केंद्रीय बैंक भारतीय रिजर्व बैंक यानी आरबीआई जारी करता है ताकि आम लोग इसमें निवेश कर सके। तो आरबीआई ने सॉवरेन गोल्ड बॉन्ड स्कीम दो हज़ार तेईस दो हज़ार चौबीस की पहली सीरीज और कुल चौसठवीं सीरीज लॉन्च कर दी है। पहला फायदा, तय तारीख के दौरान इसे सरकारी दाम पर खरीद सकते हैं, बाजार भाव पर नहीं। सरकारी कीमत बाजार की कीमत से अक्सर कम रहती है। तो एक ग्राम सोना पांच हजार नौ सौ छब्बीस रुपए में मिलेगा, यानी दस ग्राम सोना के लिए आपको देने होंगे उनसठ हजार दो सौ साठ रुपए। इस कीमत पर यह स्वर्ण बॉन्ड उन्नीस जून से लेकर के तेईस जून दो हजार तेईस तक आप खरीद सकते हैं। योग्य निवेशकों को सत्ताईस जून दो हजार तेईस को स्वर्ण बॉन्ड जारी किया जाएगा। इसके लिए कई सारे पात्रता मापदंड हैं, इसलिए जो निवेशक उन पात्रता मापदंड पर खरे उतरेंगे उनको ही स्वर्ण बॉन्ड जारी किया जाएगा, बाकी के पैसे वापस लौटा दिए जाएंगे। दूसरा फायदा, यह सरकारी स्कीम है इसलिए एकदम सुरक्षित है। हालांकि सोने की कीमत में होने वाले उतार चढ़ाव से इसकी कीमत में भी उतार चढ़ाव संभव है और पूंजीगत नुकसान हो सकता है, लेकिन सोने की जितनी यूनिट में आप निवेश करेंगे उसमें कोई कमी नहीं आएगी। तीसरा फायदा, ऑनलाइन खरीदने या डिजिटल भुगतान करने वालों को यह सोना प्रति ग्राम पचास रुपए सस्ता मिलेगा, यानी दस ग्राम सोना खरीदने पर पांच सौ रुपए की छूट मिलेगी। कहने का मतलब हो गया कि जो निवेशक उन्नीस जून से तेईस जून तक इस स्वर्ण बॉन्ड में निवेश करेंगे उनको एक ग्राम सोना के लिए पांच हजार आठ सौ छिहत्तर रुपए देने होंगे, जबकि दस ग्राम सोना के लिए अट्ठावन हजार सात सौ साठ रुपए देने होंगे। आपको बता दूं कि सोने की फिजिकल मांग को घटाने के मकसद से सरकार ने नवंबर दो हज़ार पंद्रह में sovereign gold bond scheme launch की थी।
चौथा फायदा, सॉवरेन गोल्ड बॉन्ड को रखने में कोई जोखिम या खर्च नहीं है, जैसा कि फिजिकल गोल्ड यानी Jewellery, सोने के बिस्किट, सोने के सिक्के वगैरह को रखने में होता है। पांचवा फायदा, सालाना ढाई प्रतिशत ब्याज मिलेगा। हर छह महीने पर ब्याज का भुगतान किया जाएगा। जिस कीमत पर सोना खरीदा गया है, शुरुआती कीमत, उसके हिसाब से ब्याज तय होता है। अंतिम ब्याज मैच्योर होने पर मूल्य यानी शुरुआती निवेश के साथ आपको मिल जाएगा। कहने का मतलब हो गया कि अगर आपने एक लाख रुपए का सोना खरीदा है तो हर साल आपको ढाई हजार रुपए ब्याज के तौर पर मिलेंगे और ब्याज का भुगतान हर छह महीने पर किया जाएगा। छठा फायदा, बॉन्ड को गिरवी रख करके आप लोन भी ले सकते हैं। आपको कितना लोन मिलेगा, रिजर्व बैंक समय समय पर इस बारे में निर्देश जारी करते रहता है। सातवां फायदा, बॉन्ड खरीदने पर जी एस टी या मेकिंग चार्ज नहीं देना होता है। आठवां फायदा, गोल्ड ई टी एफ के जैसा एनुअल एक्सपेंस चार्ज भी नहीं देना होता है। नौवां फायदा, कैपिटल गेन्स टैक्स नहीं लगेगा। कोई व्यक्ति अगर बॉन्ड बेचता है, जिसे तकनीक भाषा में रिडेम्पशन कहते हैं, और मुनाफा कमाता है तो उस पर कैपिटल गेन्स टैक्स नहीं लगेगा। हालांकि इस पर मिलने वाले ब्याज पर कर लगेगा। और जो आप फिजिकल गोल्ड खरीदते हैं उसको बेचने पर कैपिटल गेन्स टैक्स देना होता है। कैपिटल गेन्स टैक्स क्या होता है? जो मान लिया कि आपने एक लाख रुपए का सोना खरीदा था और कुछ समय के बाद आपने उसे दो लाख रुपए में बेचा, यानी एक लाख रुपए आपको लाभ मिला, तो जो एक लाख रुपए लाभ है उस पर आपको टैक्स देना पड़ता है। दो तरह के कैपिटल गेन्स टैक्स होते हैं, short term capital gains tax और long term capital gains tax. यह समय पर निर्भर करता है। सॉवरेन गोल्ड बॉन्ड में ऐसा नहीं है, आपको कैपिटल गेन्स टैक्स नहीं देना होगा। दसवां फायदा, आठ साल में मैच्योर होगा, लेकिन पांच साल पूरे होने के बाद आप उसे बेच सकते हैं। बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज यानी बी एस ई और नेशनल स्टॉक एक्सचेंज यानी एन एस ई पर कभी भी मार्केट भाव पर आप खरीद बिक्री कर सकते हैं सॉवरेन गोल्ड बॉन्ड की। अब सवाल है कि सॉवरेन गोल्ड बॉन्ड कहां से खरीदेंगे? तो पेमेंट बैंक और स्मॉल फाइनेंस बैंक को छोड़कर ये सोना बैंक, डाकघरों, एन एस ई और बी एस ई के अलावा stock holding corporation of India से खरीद सकते हैं। ये स्वर्ण बॉन्ड बैंकों से ऑनलाइन खरीदे जा सकते हैं। आप सीधे खुदरा प्रत्यक्ष गिल्ड खाता यानी आर डी जी खाता से भी इसे खरीद सकते हैं। इसके लिए आर बी आई की रिटेल डायरेक्ट स्कीम की website R B I retail direct dot O R G dot I N पर जाकर पहले आपको खाता खुलवाना होगा। और आपको बता दूं कि इस खाता के लिए ईमेल I D जरूरी होता है। आप इसे खुद से भी खरीद सकते हैं, फिर एजेंट के जरिए भी खरीद सकते हैं। इस सोने में निवेश करने वालों को होल्डिंग सर्टिफिकेट दिया जाता है। इस स्वर्ण बॉन्ड को डीमैट यानी इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म में भी आप बदलवा सकते हैं। बीस हजार रुपए तक का ही सोना कैश में खरीद सकते हैं। ज्यादा की खरीदारी डिजिटल पेमेंट या फिर डिमांड ड्राफ्ट यानी डी डी या फिर चेक से करना होगा। ध्यान रहे, अगर आप ऑनलाइन आवेदन करते हैं तो आपका ईमेल I D होना जरूरी है। इसे खरीदने के लिए जरूरी के वाई सी दस्तावेज जैसे मतदाता कार्ड या आधार कार्ड या पैन या टैन या पासपोर्ट जरूरी होंगे और पैन कार्ड तो जरूरी है।
अब सवाल है कि एक वित्त वर्ष में कम से कम कितना और अधिक से अधिक कितना सोना खरीद सकते हैं। तो एक वित्त वर्ष यानी अप्रैल से मार्च में कम से कम एक ग्राम सोने के बॉन्ड में निवेश करने की सुविधा मिली हुई है। व्यक्ति या अविभाजित हिंदू फैमिली के लिए एक वित्त वर्ष यानी अप्रैल से मार्च में अधिक से अधिक चार किलोग्राम, जबकि ट्रस्ट या उसके जैसे संस्थान के लिए बीस किलोग्राम के बॉन्ड में निवेश की अनुमति मिली हुई है। तो beyourmoneymanager में आज इतना ही। धन्यवाद, नमस्कार।
दोस्तों, ये मेरी सात किताब है जो कि अमेजॉन डॉट कॉम पर पब्लिश है। आप इसे डाउनलोड करके पढ़ सकते हैं। इन किताबों के लिंक्स इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए हुए हैं। इन सात किताबों में से पांच किताब मनी मैनेजमेंट पर है, यानी पैसा निवेश करके अधिक पैसा कैसे कमाएं पर आधारित है।